Hello viewers, welcome to the Superwoman Academy. हमारी clothing एंड Textile की सीरीज़ की यह है सेवेंथ क्लास होगी, जिसमें अभी तक हमने Fiber, जो Textile Fiber होता है हमारा, उसकी हमने Primary Properties और सेकेंडरी प्रॉपर्टीज़ पढ़ रहे थे। हम Primary Properties हम पढ़ चुके हैं और सेकेंडरी प्रॉपर्टीज़ की हम कुछ प्रॉपर्टीज़ हमने कल पढ़ी थी और कुछ हमारी जो रह गई थी आज हम उनको पढ़ेंगे। तो हमारी सबसे पहले आती है लोफ्ट एंड रेजिलेंस। ठीक है, पहले हमें ये पता होना चाहिए कि हमारा लोफ्ट होता क्या है। जो हमारा Fiber होता है, Fiber कुछ ना कुछ स्ट्रक्चर्स जो उसके केमिकल कॉम्पोजिशन होती है या उसकी जो स्ट्रक्चरल अरेंजमेंट होती है, उन मॉलिक्यूल्स की अरेंजमेंट के बीच में जो गैप होता है उसको हम क्या बोलते हैं, लोफ्ट। ठीक है, Loft generally refers to the structural ratio of fiber to air. ठीक है, आ गया ना कि भाई क्या रेशियो है स्ट्रक्चर के बीच में, जो Fiber के स्ट्रक्चर है उसके बीच में कितनी एयर है, उस रेशियो को हमारा दर्शाता है, वो क्या है हमारा loft. A high loft fiber structure or fabric contain more air than fiber. जो हमारा हाई लोफ्ट Fiber होता है, जिस Fiber के अंदर ज़्यादा एयर कंज्यूम करने की कैपेसिटी होती है, जैसे कि हमारे और आ, मतलब कि जिस Fiber के अंदर होगी, Fiber से ही हम अपना yarn बना रहे हैं ना, मतलब सॉरी Fiber है, Fiber से हमारा yarn बन रहा है और yarn से हमारा Fabric. तो इन्होंने क्या कहा है कि जो हाई लोफ्ट का Fiber होगा उस उससे जो हम अपना Fabric बनाएंगे उसके अंदर भी हम जो है एयर ज़्यादा कंज्यूम करेगी, contain more air than other fibres. Sorry, यहाँ पे अदर Fibers आना चाहिए था। A high loft fibre structure और fabric contain more air than fibre than और other fibre, air than other fibres. Guys यहाँ पे अदर Fibers लिख लेना प्लीज़, ठीक है। यदि आप नोट्स बना रहे हो रेगुलर में तो यहाँ पर आप लिख लेना कि a high loft fibre structure और fabric contain more air than other fibres. ठीक है, फिर इसमें आता है high loft fibre retain more warmth. ठीक है, जो हाई लोफ्ट का Fiber होता है वो क्या है, वो ज़्यादा गर्म रहता है। वो जो हाई Fiber वाले हाई लोफ्ट Fiber के बने हुए जो हमारे Fabric होता है, जो भी हमारा क्लोथ मटेरियल होता है, वो ज़्यादा गर्म रहता है as comparison to other fibres. अब हम बात करेंगे हमारी रेजिलियंसी की। किसकी?
रेजिलेंसी की। रेजिलेंसी क्या होती है? रेजिलेंसी मतलब रिंकल फ्री, कि हमारा कपड़ा कितना रिंकल फ्री है, कि हमारा जो Fabric है उस पर कितने, मतलब कि जैसे हमारा Cotton है, आप लोगों ने सभी ने Cotton देखा है ना, जो Cotton होता है उसको हाँ यदि हम पहन लेते हैं और पहनने के बाद फिर हम उसको निकालते हैं और देखते हैं तो उस पर बहुत ज़्यादा रिंकल होते हैं और उसको आयरनिंग की भी ज़रूरत होती है, होती है ना। अब हमने क्लॉथ, क्लॉथ के कपड़े को, सॉरी, हम अपने Cotton के कपड़े को जब हम वॉश करेंगे, वॉश करने के बाद हम, हमें इन एसेंशियल होता है उसकी क्या, आयरनिंग, प्रेस करना उस पर ज़रूरी हो जाता है, ठीक है। और यदि हम अपना वूल के Fabric को देखते हैं, वूल के Fabric को देखते हैं तो जो हमारा वूल होता है हम उसको सिर्फ वॉश कर कर और ईज़िली उसको हम अपने क्या है डाल सकते हैं विदाउट एनी आयरनिंग, ठीक है। तो रेजिलेंसी क्या है? Resiliency is the ability of a fibre to bounce back to shape following compression, bending और सिमिलर डिफॉर्मेशन। रेजिलेंसी क्या है? एबिलिटी है किसी भी Fiber की बाउंस बैक करने की, कि भाई वो दोबारा से उसी शेप में आ जाए जिस शेप में वो था। बेंडिंग और similar deformation. Wool and silk fabric are more resilience. जो हमारा वूल है, हमारा सिल्क Fabric है, वूल और सिल्क Fabric है, वो मोर रेजिलिएंट है, ठीक है। अब हम आगे क्या पढ़ेंगे कि भाई इन्होंने बोला है कि जितनी हमारी Fabric के अंदर इलास्टिक रिकवरी होगी, जितनी इलास्टिक रिकवरी होगी उतनी ही ज़्यादा हमारी क्या होगी, इलास्टिसिटी होगी। देखो यदि इलास्टिक रिकवरी है तो इलास्टिसिटी तो ज़्यादा होगी ही। अब जितनी ज़्यादा इलास्टिसिटी होगी उतनी ही ज़्यादा हमारे Fabric के अंदर क्या होगी, लॉफ्ट होगी। Then resilience, यदि हमारी लॉफ्ट ज़्यादा है तो जो हमारी कपड़े की जो रेजिलेंस है, रिंकल फ्री होने की जो कैपेसिटी है, एबिलिटी, कैपेसिटी या फिर हम उनकी उसकी क्षमता जो है वो भी ज़्यादा होगी as comparison to other fabric. यदि हमारे Fabric की इलास्टिक रिकवरी ज़्यादा है तो उसकी इलास्टिसिटी भी ज़्यादा होगी, इलास्टिसिटी ज़्यादा होने के कारण उसमें लॉफ्ट भी ज़्यादा होगा, और यदि हमारे Fabric में लॉफ्ट ज़्यादा है तो हमारा Fabric रैंक की जो हमारे Fabric के अंदर जो रेजिलेंसी होगी वो भी ज़्यादा होगी।
फिर नेक्स्ट प्रॉपर्टी हमारी आती है स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी। क्या है? Static electricity only in synthetic fibres. देखो, आपने कभी अपने कपड़े को स्पार्किंग होती हुई देखी है कि उसमें कुछ ना कुछ लाइट आपको स्पार्क होती कभी कभी दिखाई दी जाती है, तो वो हमारी क्या होती है, स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी वाली प्रॉपर्टी होती है। ठीक है, ये मेनली जो हमारे सिंथेटिक Fibers जो होते हैं उनमें पाई जाती है। This is the electricity produced by the friction of a fabric against itself और some other object. क्या है, जब हमारा जो हमारे सिंथेटिक्स Fiber का बना हुआ जो हमारा क्लोथ होगा उसमें जब हम उसको वो दूसरे सरफेस के फ्रिक्शन के साथ जो है फ्रिक्शन में जाएगा, उसके साथ रब होगा, उसका जो हमारे सिंथेटिक Fiber का जो सरफेस होगा वो सरफेस किसी और अदर सरफेस से जो है रब होगा, तो वो क्या है, एक चार्ज प्रोड्यूस करेगा। If a conductor, हाँ हम ये बोल रहे थे कि भाई जो हमारा जो सिंथेटिक Fiber का Fabric होगा, यदि वो खुद के जो है उसका जो सरफेस होगा सिंथेटिक Fiber का, हमारे Fabric का जो Fiber होगा वो या तो खुद के साथ या फिर किसी अदर ऑब्जेक्ट के साथ जब वो कांटेक्ट में आता है और कांटेक्ट में आके फ्रिक्शन प्रोड्यूस करता है, तो उससे क्या होगा, कुछ ना कुछ इलेक्ट्रिसिटी जो है हमारी पैदा होगी, प्रोड्यूस्ड होगी। ठीक है, if next है इसमें, if a fabric is better conductor of electricity it conduct away the electricity that is produced. फिर हम आगे पढ़ने वाले, आगे है हमारा इसके इसी के अंदर ही, if the material is not a good conductor, यदि हमारा मटेरियल जो भी हमारे पास पदार्थ है, जो भी Fabric है, यदि वो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है, ओ sorry, good conductor of electricity produce can not, if ये यदि हमारा गुड कंडक्टर नहीं है हमारा जो मटेरियल है अब हमारे पास, तो उसमें क्या होगा, हमारी जो इलेक्ट्रिसिटी है वो प्रोड्यूस नहीं होगी और कंडक्टेड अवे भी नहीं हो पाएगी। But it tend to pile upon the surface of the fabric, क्या है वो हमारे Fabric पर ही रह जाएगी। अब अब आगे हम पढ़ने वाले हैं difference between absorption and wicking. ये हमारी दो तरह की प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो कि हमारे Fabric में पाई जाती हैं। एक तो एब्जॉर्प्शन होती है और एक हमारी विकिंग होती है। तो हमारी पहले आती है एब्जॉर्प्शन। एब्जॉर्प्शन क्या है? Ability of the fibre to take up moisture. हमारे Fiber के पास क्षमता होती है कि वो वाटर को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर सके। और विकिंग में क्या होता है? Wicking is any porous material that convey liquid by molecular force between the liquid and fiber internal forces. Mainly wicking में क्या होता है कि जो हमारा जो हमारा Fabric होता है उस Fabric के Fibers तक जो हमारा वाटर होता है वो नहीं पहुंचता, उसके पर मतलब जो वाटर होता है वो क्या होता है उसके अपर सरफेस पर ही रह के चला जाता है। और एब्जॉर्प्शन में क्या होता है, वो Fiber होगा, जो क्लोथ के जो Fibers होंगे वो उनको वाटर को एब्जॉर्ब कर लेते हैं अपने अंदर, ठीक है। और सेकंड पॉइंट आता है include such as cotton, modal, Tencel and viscose fibre. हमारी एब्जॉर्प्शन जिन कौन कौन से ऐसे Fiber हैं जिनके अंदर एब्जॉर्प्शन प्रॉपर्टी देखी जाती है, तो हमारे कौन कौन से हैं? Cotton है, मोडेल है, टेंसिल है और अदर विस्कोस Fibers हैं। इन इसमें हमारा विकिंग के अंदर आएगा include synthetic fibre such as polyester, nylon treated with solution that prevent water absorption. कौन से हमारे सिंथेटिक Fiber जो कि हमारा पॉलिएस्टर है, नाइलॉन है, और हम अपने लाइन नाइलॉन Fabric को जो है कुछ सॉल्यूशंस के साथ सा, कुछ सॉल्यूशनों से ट्रीट करते हैं ताकि वो वाटर जो वाटर जो एब्जॉर्प्शन है उसको उस प्रॉपर्टी को क्या कर सके, प्रिवेंट कर सके, दूर कर सके, ठीक है। थर्ड पॉइंट हमारा आता है help in the cooling of body but is less in comparison to the wicking. क्या है ये जो हमारे एब्जॉर्प्शन वाले Fabric जिन Fiber के अंदर एब्जॉर्प्शन प्रॉपर्टी पाई जाती है, ऐसे उनसे बने हुए जो हमारे Fabric होते हैं वो क्या करते हैं भाई, हमारी बॉडी को कूल कर, करने में मदद करते हैं। बट लेकिन यदि हम उनको विकिंग प्रॉपर्टी वालों से कंपैरिजन कर रहे हैं तो उनसे कम कूलिंग करते हैं, ठीक है। विकिंग में क्या है, moisture wicking material will cool the body a little faster than moisture absorption material.
जो moisture wicking material moisture wicking material वाला जो हमारा Fabric होगा वो हमारी बॉडी को ज़्यादा कूल करेगा, जल्दी कूल कर देगा as comparison to absorbing material वाला Fabric. ठीक है, फिर हमारा ये पॉइंट आते हैं मॉइस्चर रीगेन का। क्या? मॉइस्चर रीगेन। इसमें देखो हमारा मॉइस्चर रीगेन के अंदर हमारी तीन प्रॉपर्टीज होती हैं मेनली, जो हम पढ़ी हुई है हमने पहले भी, हाइड्रोफिलिक, हाइड्रोफोबिक एंड हाइड्रोस्कोपिक। जो हाइड्रोफिलिक होती है वो हमारी Cotton के अंदर होती है, हाइड्रोस्कोपिक सिंथेटिक के अंदर होती है और hide sorry hydrophobic synthetic fibres के अंदर, और hygroscopic water absorb water vapours को भी एब्जॉर्ब कर लेना होता है। ठीक है, हाइड्रोफिलिक मतलब कि जो वाटर है वो सरफेस के अंदर, मतलब सरफेस सरफेस पे ना रहकर हमारे जो Fabric है उसके Fabric के Fibers के अंदर पेनिट्रेट हो पा रहा है, अंदर तक जा पा रहा है। और जो हमारा हाइड्रोफोबिक होगा, जो हमारे सिंथेटिक Fibers में पाया जाता है, जो हाइड्रोफोबिक प्रॉपर्टी है वो हमारे सिंथेटिक Fibers के अंदर पाई जाती है। उसमें क्या होता है कि भाई जो इस प्रॉपर्टी के अंदर क्या होगा, हाइड्रोफोबिक वाले के अंदर जो वाटर ड्रॉपलेट्स होंगे या वाटर के जो मॉलिक्यूल्स होंगे वो हमारे सरफेस के, जो हमारे Fabric के सरफेस के जितने भी Fibers होते हैं वो अंदर तक पेनिट्रेट नहीं हो पाते हैं। ठीक है, फिर अब हम पढ़ रहे हैं इसमें कुछ पॉइंट्स हैं जो वो पढ़ेंगे, मॉइस्चर एब्जॉर्प्शन एंड डिजॉर्प्शन। ठीक है, the moisture absorption and desorption. Most fiber tend to absorb moisture, water vapors when it contact with the atmosphere. ठीक है, क्या है ये, क्या बोल रहा है कि बहुत सारे जो हमारे Fibers होते हैं उनके पास ये प्रॉपर्टी पहले से ही होती है एब्जॉर्ब एब्जॉर्ब मॉइस्चर वाली, कि भाई वो वाटर को, वाटर वेपर्स को भी जो है, कुछ हमारे Fabric ऐसे होते हैं जो वाटर वेपर्स को भी एब्जॉर्ब कर लेते हैं when it contact with the atmosphere, जब वो हमारे एटमॉस्फेरिक कॉन्टैक्ट में जाते हैं। The amount of water absorbed by the textile fiber will depend on the chemical and physical structural and structural and properties of fibers. जो Fiber की अमाउंट है वाटर एब्जॉर्ब करने की Textile Fiber की, वो किस पर डिपेंड करती है, उसकी केमिकल और फिजिकल स्ट्रक्चर पर और उसकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं उन पर डिपेंड करती है। जो उसके गुण हैं, उस Fiber के जो गुण होंगे, जो उसकी रचनात्मक और हाँ फिज़िकल को हम बोल सकते हैं, जो उसकी शारीरिक और स्ट्रक्चरल जो प्रॉपर्टीज़ होंगी उन पर भी डिपेंड करता है, ठीक है। As well as the temperature and humidity of the surrounding. और साथ साथ में हमारा Fiber कौन कित कौन से किस टेम्परेचर पर, कितनी नमी वाले में, किस सराउंडिंग में, किस वातावरण में है, उस पर भी जो है ये प्रॉपर्टी, जो मॉइस्चर रीगेन की प्रॉपर्टी है वो डिपेंड करती है। फिर हमारा आता है fibre with high regain are often, जो Fiber है हाई रीगेन वाला वो अक्सर are often are often desirable because they provide a breathable fabric. जो ये रीगेन वाला जो हमारा Fiber होता है वो कैसा होता है, ब्रीथेबल Fabric होता है, which can can not which can conduct moisture from the body of the outside atmosphere readily, ठीक है, due to their favourable moisture absorption desorption property. ये हम पर डिपेंड करता है कि हम अपने Fabric, जैसे कि इन्होंने बोला कि ज़्यादा सिंथेटिक Fibers में पाई जाती है, तो सिंथेटिक Fibers में हाँ ये हम पर मतलब कि हम जो मैनमेड होते हैं सिंथेटिक Fibers जो होते हैं वो हमारे मैनमेड होते हैं, तो ये हम पर डिपेंड करता है कि हम अपने जो हमारा Fiber है जो हम बना रहे हैं वो किस प्रॉपर्टीज़ की बेसिस पे बना रहे हैं। वैसे जो हमारे जितने भी मैनमेड Fibers होते हैं वो हम अपनी कंफर्टेबिलिटी के ही अकॉर्डिंग बनाते हैं, ठीक है। सो फ्रेंड्स, आज हमने Textile Fibers की सेकेंडरी प्रॉपर्टीज़ को कंप्लीट कर लिया है। कल से हम हर एक Fiber के बारे में, मतलब पर्टिकुलर Fibers के बारे में पढ़ेंगे, उनकी प्रॉपर्टीज़ के बारे में जानेंगे। तो वैसे आप देख ही रहे हो कि कल हम Cotton के बारे में पढ़ने वाले हैं। यदि आपको क्लासेस अच्छी लग रही हो तो like and subscribe and comment and share. Thank you for watching.